भाग्य साली हुँछन, ती आमा वुबा जसको घरमा पुत्र को जन्म हुँछ रस्व भाग्य साली हुँछन, ती पिता जसको घरमा छोरी को जन्म हुँछ बेटी को पुत्री को सभाव एसतो हुँछ पिता को सन्मुख माया देखाऊना मन लाग देना तर बेटी लाई थाऊंच, पुत्री लाई थाऊंच, उसको मन माँ पिता को प्रती कती स्रधार कती प्रेम हैंच बने कत्ती पए आमा अले मलाई वन्नोंच, अजुर देरे ड्राउनोंच, बल्दा बल्दाई अईले पनी मलाई महाराश्त्री को संकल्प सुने रहा, महाको बिचार धारा देखे रहा, भित्र देखी त्यों भाव आई सक्यों, तर कंट्रोल मलाई थाऊंच, मसंग ब्यान भेटना अउदा पनी आमाहरू रोई राखन वाको दियो देवी प्रतिभाले जीबन मा केत कमाई को होदा पईसा कमाऊनों जीबन मा बहट ठुलो कुरा है ना कसे को दिल मा, कसे को रिदै मा राजगर नो भंदा ठुलो कुरा यो दुनिया मा त्यों भंदा ठुलो कमाई केपन जहे ना समस्त आमाहरू केबल आमाहरू न भायर अभियान एक जाना आउनो भाको थियो पती पतनी आमा बाबा दुई जाना आउनो भाको थियो वापनी आयर मसंग रुनो भयो मत ससंगमा जानते धर्म पुजा आधी गर्थे तरह میںरो पति देवले जीबनमा कईले पनी ससंग सुननो उधैना थियो जुन दिन देखी देवीजी हजुरुको कथा सुननो प्रारंब भयो जुन दिन देखी कोटी हुमको एक गते हजुरुको बाचन भयो एक गते देखिये आज दस गते भईयो न छुटाई कना पूरा चार गंटा को कथा सुनी राखनो भईको छा यही हो महराज मेरो जीवन को कमाई भने के यही हो मैले मेरो बाणी को माध्यमले यदि हजुर ससंग संग जोड़ी नू भईको छा धर्मा मा जोडिनु भाईको छा हजुरको मन मा भगवत प्रेम जागरित भाईको छा पने मा आफु मा संतुष्ट छू कि मैं ले क्या गरेर देखाएं रयो आसिर्वाद यो संपुर्ण कार्य को स्रेय मेरो पिताजी मेरो पिताजी लाई जान छा मेरो परिवार लाई जान छा जीबन मा आमाले संती भरी विचार गण होंचा के छोरी को लागई के सही होला छोरी लाई भोक लागईं की पियास लागईं की अहली पने याम्मा भसे को छू तर लो मेरो आमाले ग़रवाट हेरी राखनवा को छा मलाई पढ़नू होंचा मेरी आमाले मेरो चेहरालाई, मेरो हर सब्दलाई राम्र संग बुझनू होंचा मेरी आमाले आमाले एकदम प्रेम गरनूचा, ख्याल गरनूचा भोक लागे को होला, प्यास लागे को होला के खादा सही होंच, दुबली भई छोरी, मोटाओन नको लागे, के गरने, के खाने दस दिन मा मम्मी को मेरो आमा को तिन चार चोटी भोनाई सके अली खाने गर, अली खाने गर, दुबली भई सके चमत दुबला को तछाई न तर पिता ले जीबन मा केवल हजुर को घान पिन मा हीना हजुर को जीबन मा के गरदा हजुर ले सफलता प्राप्त करनोंच त्यों बिसाय मा सोचने सदै व केवल पिता होनोंच कती पए बेक्ती हरु बन्चन हजुर केवल आमा को लागी रुनोंच पिता को महत्तो हजुलाई थाजाई ना मेरो जीवन मा आमा बाबा को महत्तो मैं ले राम्रसंग भुजे कोचु मेरो पिता को कारण ले यो स्थान मा आजमा जुन गद्धी मा बिराजमान छु सर्व प्रतम का गईर के गरदा होंच का गयर पड़ाउने कसरी सफल वनाउने सदैव पिताजी ले विचार गर्नों थि मेरो हर जीदलाई पुरागने मेरो पुझ्य पिताजी पिता को महत्तो बजार मा सवई वंदा महंग और सवई वंदा सुन्दर कपड़ा कुन उंच तो सोचने के पिता जी हुमारा आज Week मां मसानव स्वेयटल लगाउन gjort अमन लाग दे न लाग दे की पिता जीधे गशने एवारः चाल・ कई बसी अगान Candle पिता रो पुत्री को संबन्त अत्यंत सुन्दर होंच बेटी को पुत्री को सभाव एस्तो होंच पिता को सन्मुख माया देखाऊना मन लाग देना तर बेटी लाई थाऊंच पुत्री लाई थाऊंच उसको मन मा पिता को प्रती कती स्रधार कती प्रेम होंच बने पिता प्रती को विश्वास, पिता प्रती को प्रेम पुत्री ले पितालाई सोध्य इशिन कि पिता जी अजुर कईले रुनुवायको छा जीबन मा अजुर एकदम रोयको छेड़ा जुलाई याँ छा पिता जी वन्नुँच बेटी जवतिमे सानी थियो जब तिमी सानी थियोँ नि तियो समयमा कम उमरमा साए 3-4 सालको उमरमा महिले तिम्रों अगाडी तिन ओठाचीज राखे दिये पैसा पेन रखेलोगना तो तिन ऊठाचीज मा तिम्लंई छान न दिये यो तिन ओठा चीज मा तिमलंई जे मन पर च उठाओ तिन अटा चीज माienza टिमने जे इमनलाख्षते उठाई राखना सक्षो तयो digo समये मा कम उमार मा पनि बेटी ले पुत्र ले के छानिन ठाशा जू लाई तीन अटा चीज लाई त्यागे रче पिता जीको काख माँ गउ़र बसिन पिताको काख माँ गउ़र बसिन तो तो दिन, तो दिन पितारो है पिता को प्रेम बसे र पिता जीरुनु वयो र के समय पछी पुत्र आये र जब पिता ले पुत्र ले सद्नु वयो तीन ओटा चीज मा तिमला के चाहिन छवंदा पुत्र ले पईसा उठाये र गए तियो दिन पिता को आखामा आशु आये को थियो महाराज बिक्ती भन्दचन छोरा हुने ही पड़छा छोरा हुने ही पड़छा घरमा यदि मलाई लाक्षा मत ये विचारधारामा जूने मान चे हजुर को घरमा छोरा चा तर छोरी छैन वने त्यो घरमा कईले पनी खुसिया आव देना तियो घर मा रोनक गर ने तो केबल छोरी ले मात्रे हो पुत्र ले एउटा कुल लाई तार छ तर पुत्री ले दो ओटा कुल लाई दुई ओटा कुल लाई तार छे भंद छन भाग्य साली हों छन ती आमा भुबा जसको घर मा पुत्र को जन्म हों छ रसोभाग्या साली हुंचन ती पिता जशको घरमा छोरी को जन्मा हुंच जशको घरमा छोरी को जन्मा धेरे बोलने रहजुरहलाई रूलाऊने मेरे एकशा छैना तरह मेरो दिलपनी आज पुझ्य पिताजी उपस्थित हुदा पिताजी को संघर्ष याद आयो मेरो लागी हजूर ले केबल मेरो पिताजी होई न मेरो चारे योटा मेरो ठुलो वावा दुयोटा अंकल पनी यहाँ उपस्ति होनों च मेरो चारे योटा पिताजी को देन आजम यहाँ चू प्रणाम चाह जुलाई भगवान श्री कृष्णा गोपी नीहलाई भंदे उनुँझा पत्ती व्रध धर्म को बारे मा भगवान ले गोपी नीहलाई सिकाउं दे उनुझा दुस्तिलो दुर्भगो बृध्धो जडो रोग्या धनो पिवा पत्ति ही श्त्री भिर्नाहा तब्यो लोगेप सुभी रपात की पत्ती व्रध धर्म को बारे मा छमा गर्नुवला मा पानी प्यों न जान जू दुए मिनट श्री क्रिष्ण प्रभू आज समस्त गोपिनी हरू भगवान को सन्मुख गय काचन भगवान ले पति ब्रध धर्म को बारे मा बताऊनो भयो तत पस्चाथ गोपिनी हरू भंदचन प्रभू हजुर्ने जगत को मालिक हजुर्ने संसार को पती जगत पती होनों जू संसार लाई छोडे रा हमी हरू हजुर्को सरण मा आई सके काच्छों तेसे कारण प्रभू हजुर्न हमी लाई स्विकार गर्नों हस तत पस्चाथ भगवान कृष्ण जी महराज पन्नुँच गोपिनी हजुर हरू को जी अपर्यम लाई मगजी लुकार गर्षों देव प्रती बाजिव की हजूर आमा हमी सबbardziej के हजूर आमा लई हमी माय कुछिन प्रदान गर्चों रतत पस्चाथ भगौन हमरो पिताश्रीलाई माय कुछ प्रदान कर्देचों पुझ्य महराज थ् CollET करकमल बाठ यह माय कुछ ने प्रदान गर्ण गई रहे का शो किरपया गरहन गर देनला आमा हजर आमा लश्चो सम्हावनों है लाव पीता स्रील आए पुझ्जी महाराश्वी को करकमल बाठ साची का यूटा धर्तिकी सुपुत्री सुने को थिये हजर भुबाले कथा गर्न एक पड़क जोड़दार ताली बजाए यही संदेशो पुर्वज रागदिने धनसंपती मणी माडिक्या शुन्चादी को थूप्र वईन शसकार रा सस्कृतिको थूप्रो राखी देए बने त्यों पुर्वज को मार्गमा जुन संतान हिंच त्यों संतान ले अवस्चे श्चे पुर्वज को आश्रवाद माता पिता को आश्रिवाद राफना हजर वबभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभ पंच कुमारी आभाशीया अच्च मात्यामिक विद्याम रईय रही शे अक्छे आरंब गरावने गुरुअ धाल्मा पाल सिंद ठेकुछ पन्च कुमारी आवाशी उट्हा मांध्यमक विध्यालय बाट यूता सम्मान पत्र समेथ आएको जो गरुभा गुरु अमाले दिव्य आमरु देवी जी को तस्विर शही देती बला देवी प्रतिवाजी अगाड़ आई दिनो ढ़िए दिनो आवशी आवाशी उचा मांध् पुष्पा गौतम जिव तेसे करे शिक्षक हरी कृष्णा दाहल जिव गायद को टीम ले बशा बड़ा सुंदर सम्मान पतर बनायरे लिए जोर्दार ताली बिशे सम्मान जा अमरो देवी जीव लाइवी पस्ता मिलाउन पर चाहा जब अनि अभी सीडी को टीम नेपाल को य। पावन चेट्र मा नेपाल को य। पावन धरतिमा जिव शेख बॉजे शीमा जी महराज बाल योगेशोर विजाई कृष्ण मुर्ती जी महराज ले जुन एती सुन्दर विशाल सब्वेर भब्य आयोजन गरनू भाई को छा मलाई लाक्षा कती बेक्ती हरू यो काम गरन को लागे केबल बिचार गर जन तर महराज श्री ले हामी हरूको सनमुख एती दिप्प्य आयोजन गरेर देखाई दिनो भायो आज पुरा नेपाल मा अच्छा कती बाए बेक्ती अलाए तो ये टेंचन होला रात भरी निंद्रपनी आउदेन होला बिजाई कृष्ण मुर्ती जी के गरदे उनोंचा ये बेक्ती को दिमाग मा के चले कोला प्यार से बोलो अधेर अधेर मलाई पनी लाक्षा जुन आयोजन हजुर हले एती सुन्दर रुप मा देखी राखनु भाको छा बिहान देखी बेलुका सम्मा राती पनी भजन भजन संध्या यहां भई रहे कों छा लाईब 24 घंटा र कैलास डाडा मा दिभ्य हवन पनी भई रहे को छा ये ती संपुर्ण कारेलाई समालन को लागी सानु तिनो बुद्धी भई को मान छे लेता सोचन पनी सकदेन महाराज धन्य है बाल योगे सुर विजय क्रिष्ण मुर्ती जी महाराज